नमस्कार दोस्तों, मैं नेहा Competitive Prepare Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। आज हम यहां देखेंगे 24 मार्च 2023 का महत्वपूर्ण Current Affairs प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। एक, हाल ही में भारत और किस देश के बीच चौथी रक्षा सहयोग वार्ता आयोजित की गई है? उत्तर, मालदीव। प्रश्न दो, हाल ही में पुरुष और महिलाओं के लिए चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप कहाँ शुरू होगी? उत्तर, असम में। प्रश्न तीन, हाल ही में कहाँ अरेटकम डांसिंग फाउंटेन का उद्घाटन किया गया है? उत्तर, श्रीनगर में। प्रश्न चार, हाल ही में किसने इंडियन वेल्स मास्टर्स का सिंगल्स टाइटल जीता है? उत्तर, कार्लोस अल्कराज। प्रश्न पाँच, हाल ही में किसे संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? उत्तर, बॉम्बे जयश्री। प्रश्न छह, हाल ही में किसे को की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया है? उत्तर, वाराणसी। प्रश्न सात, हाल ही में किसे कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? उत्तर, ललित कुमार गुप्ता। प्रश्न आठ, हाल ही में किस देश के पूर्व क्रिकेटर टिम पेन ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? उत्तर, ऑस्ट्रेलिया। प्रश्न नौ, हाल ही में किसने सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स जीता है? उत्तर, सर्जियो पेरेज। प्रश्न दस, हाल ही में विश्व गौरैया दिवस कब मनाया गया है? उत्तर, 20 मार्च। प्रश्न ग्यारह, हाल ही में किस देश के बैंक ने एक भारतीय रूपा नामित नोस्ट्रो खाता खोला है? उत्तर, श्रीलंका। प्रश्न बारह, हाल ही में कहाँ पशु चिकित्सा और आयुर्वेद पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन का उद्घाटन हुआ है? उत्तर, हरिद्वार। प्रश्न तेरह, हाल ही में ISSF world cup shooting championship का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? उत्तर, मध्य प्रदेश। प्रश्न चौदह, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार पंजीकरण के लिए झरनी योजना पोर्टल लॉन्च किया है? उत्तर, झारखंड। प्रश्न पंद्रह, हाल ही में विश्व जल दिवस कब मनाया गया है? उत्तर, 22 मार्च। प्रश्न सोलह, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर आसिफ शेख ने 2022 Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award जीता है? उत्तर, नेपाल। प्रश्न सत्रह, हाल ही में साल 2022 के भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने हैं? उत्तर, रणवीर सिंह। प्रश्न अठारह, हाल ही में कहाँ हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है?
उत्तर, उत्तर प्रदेश के रायबरेली में मॉडर्न कोच फैक्ट्री स्टेडियम का नाम बदलकर रानी गर्ल्स हॉकी टर्फ कर दिया गया है। प्रश्न 19, हाल ही में 22 मार्च को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? उत्तर, बिहार। प्रश्न 20, हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? उत्तर, मनमीत के नंदा। प्रश्न 21, हाल ही में अर्नब बनर्जी को किस टायर कंपनी का सीईओ नामित किया गया है? उत्तर, सीएट। इसी के साथ आज का Current Affairs का प्रश्न समाप्त हुआ। दीजिए हमें इजाजत और हाँ, जाते जाते कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।